नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh। मैं हूं आपके साथ Manav Dobhal। आइए डालते हैं एक नज़र उत्तराखंड से जुड़ी खबरों पर। हरिद्वार कुंभ में कोविड परीक्षण का दायरा बढ़ाएगी सरकार। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद की गाइडलाइन के अनुसार किया जाएगा कोविड परीक्षण। केंद्र की ओर से चिंता जताने के बाद अब प्रदेश सरकार हरिद्वार कुंभ के दौरान कोविड 19 जांच का दायरा बढ़ाने की तैयारी कर रही है। मुख्य सचिव ओम प्रकाश का कहना है कि भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद की गाइडलाइन के हिसाब से कोविड परीक्षण किया जा रहा है और प्रदेश अपनी क्षमता के हिसाब से परीक्षण की संख्या बढ़ाएगा। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ही national centre for disease control की टीम ने हरिद्वार का दौरा किया था, जिनके द्वारा बनाई गई रिपोर्ट के आधार पर केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने कुंभ के दौरान संक्रमण बढ़ने की आशंका जताते हुए चिंता व्यक्त की थी। रिपोर्ट में कहा गया है कि हरिद्वार में प्रतिदिन 10 से 20 तीर्थयात्री और 10 से 20 स्थानीय लोग कोविड से संक्रमित पाए जा रहे हैं। उत्तराखंड में 27 शहरों में ट्रंचिंग ग्राउंड के लिए 30 करोड़ रुपए जारी, जगह-जगह कचरा डंप करने से मिलेगी निजात। कचरे के बेहतर प्रबंधन के लिए प्रदेश के 27 शहरी निकायों में ट्रंचिंग ग्राउंड बनाने के लिए सरकार की ओर से 30 करोड़ रुपए जारी कर दिए गए हैं, जिसकी सिफारिश चौथे राज्य वित्त आयोग ने की थी। आपको बता दें कि प्रदेश में शहरी निकायों के सामने इस समय सबसे बड़ी समस्या कूड़ा डंप करने के लिए जगह न होने की है। वहीं चौथे राज्य वित्त आयोग के सामने यही समस्या निकायों की ओर से रखी गई थी। अधिकारियों के मुताबिक मिशन गंगा के तहत भी गंगा और सहायक नदियों के किनारे बसे शहरों में ठोस अपशिष्ट के प्रबंधन की पूरी व्यवस्था का अभियान छेड़ा गया है। इस बात को लेकर वित्त सचिव अमित नेगी ने कहा कि चौथे राज्य वित्त आयोग ने शहरों के कचरा प्रबंधन के तहत निकायों में ठोस अपशिष्ट प्रबंधन को लेकर ट्रंचिंग ग्राउंड बनाने की सिफारिश की थी, जिसे देखते हुए ये बजट जारी किया गया है। साथ ही उन्होंने कहा कि इससे शहरों में कचरे की समस्या और प्रदूषण से पार पाने में मदद मिलेगी। अल्मोड़ा को गैरसैंण कमिश्नरी में शामिल करने के खिलाफ आम आदमी पार्टी का धरना प्रदर्शन, आप कार्यकर्ताओं ने की तीरथ सरकार के खिलाफ जोरदार नारेबाजी। अल्मोड़ा को गैरसैंण कमिश्नरी में शामिल करने को लेकर आम आदमी पार्टी का विरोध जारी है। मंगलवार को 10वें दिन भी आम आदमी पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष अमित जोशी के नेतृत्व में कार्यकर्ता धरने पर डटे रहे। इस दौरान आप कार्यकर्ताओं ने सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते हुए जल्द से जल्द फैसला वापस लेने की मांग की। इस बीच रात में हुई बारिश के बीच भी कार्यकर्ता धरने पर बैठे रहे। इस बात को लेकर आम आदमी पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष अमित जोशी ने तीरथ सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि सरकार ने जनभावनाओं के साथ खिलवाड़ करके अल्मोड़ा को कुमाऊं से हटाकर गैरसैंण में शामिल करने का फैसला लिया है, जो सरासर गलत है। और अब खबरें उत्तर प्रदेश से। विश्व क्षय रोग दिवस पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहुंचे सीतापुर, कहा 2025 से पहले टीबी मुक्त होगा उत्तर प्रदेश।
विश्व क्षय रोग दिवस पर कमलापुर के विद्या विद्या ज्ञान स्कूल में आयोजित कार्यक्रम में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल हुए। इस बीच योगी आदित्यनाथ ने कहा कि उत्तर प्रदेश 2025 से पहले टीबी मुक्त हो जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि हमारे प्रधानमंत्री ने 2025 तक ही भारत को टीबी मुक्त बनाने का संकल्प लिया है, जिसके अनुरूप उत्तर प्रदेश निर्धारित समय सीमा में टीबी मुक्त हो जाएगा। निर्वाचन आयोग ने उत्तर प्रदेश पंचायती चुनाव को लेकर दिए निर्देश, कहा चुनावी खर्च का नहीं दिया ब्यौरा तो जमानत होगी जब्त। राज्य निर्वाचन आयोग ने पिछले चुनाव जितनी ही खर्च की सीमा रखने के साथ ही नामांकन और जमानत राशि की धनराशि में भी कोई बढ़ोतरी नहीं की है। आयोग ने चुनाव के दौरान प्रत्याशियों के खर्च पर नजर रखने के लिए जिलाधिकारियों को विस्तृत निर्देश जारी किए हैं। आपको बता दें कि पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी करने से पहले राज्य निर्वाचन आयोग ने प्रत्याशियों के खर्च के संबंध में जिलाधिकारियों से कहा है कि निर्वाचन व्यय के अनुश्रवण के लिए उनकी अध्यक्षता में जिला स्तरीय कमेटी गठित की जाए। जिला कमेटी क्षेत्र पंचायत व जिला पंचायत सदस्य के चुनाव खर्च पर नजर रखेगी, तो वहीं पर प्रधान पद के लिए तहसील स्तर पर उप जिलाधिकारी की अध्यक्षता में कमेटी होगी। इसके साथ नामांकन दाखिल करने की तिथि से निर्वाचन की घोषणा तक प्रत्याशियों को प्रतिदिन के चुनाव खर्च का ब्यौरा तय रूप से प्रारूप लेखा रजिस्टर में लिखना होगा। बुलेटिन में आज के लिए बस इतना ही। उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh।